नमस्कार मित्रों जय मातादी, जय श्री राधे कृष्णा दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में और उनसे भी कई हजार गुना ज्यादा आज के इस ज्ञान वर्धक, खास और महत्वपूर्ण ज्योतिश कार्यक्रम में व्रिष्चिक राशिवालों ब्रह्मांड की सबसे ताकतवर राशि बनेगी आपकी राशे? जी हाँ, क्योंकि अंतरिक्ष के सभी देवी देवताओं का आदेश मिल चुका है, आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर आपकी राशिवालों की कुंडली में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। जी हाँ, मेरे प्यारे मित्रों, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन काल में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। अगले 24 घंटे के भीतर आपके जीवन काल में जो होने वाला है, इसे देख कर सबकी आँखें फटी की फटी रह जाएगी। जी हाँ, क्योंकि अब आपकी किस्मत पहले के जैसे नहीं रहेगी। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि पिछले समय अंतराल में अपने अपने जीवन में काफी दुख तकलीफ देखें हैं, काफी मुसीबत का सामना की है, लेकिन अब वह सभी दुख तकलीफ भगवान बजरंग बली जी के आशीरवाद से खत्म होने वाले हैं। दोस्तों, आपके जीवन में जितने भी दुख दर्द चल रहे हैं, वह सभी आधे से ज्यादा दूसरों की वजह से आपके जीवन में आया है और यह बात आपको अच्छी तरह से मालूम है। कि आप चलना सीख गए हैं। कि आपके जीवन में होने वाला है। दोस्तों, मैं पूरी गारंटी के साथ कहता हूँ कि अब आगमन 100% बदलेगा और अगर नहीं बदला तो मैं अन जल का त्याग कर दूँगा। इतने दावे के साथ कह रहा हूँ बस अगले 24 घंटे की बात है। आने वाले अगले 24 घंटे के बात से आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। जी हाँ, और आप अपनी आँखों से देखोगे, अपनी ही जिन्दगी को बदलते हुए, और ये सब देखकर आपको अपनी आँखों पर विश्वास नहीं होगा। दोस्तों, जब उपर वाले विधाता का निराला खेल शुरू होता है, ना तो जीवन में कुछ से कुछ होने लगता है, खास कर जो असंभव होता है, सबसे पहले वही संभव होता है। दोस्तों, इतना बड़ा बदलाव आज तक आपके जीवन में नहीं हुआ होगा, क्योंकि एक साथ कई बड़े ग्रह आपकी राश्यवालों की कुंडली में विराजमान होने जा रहे हैं, और साथ ही साथ शुक्र शनी और मंगल का प्रभाव भी पढ़ने वाला है दोस्तो अब आप तो माला माल ही हो जाओगे, धन दौलत से धनवान हो जाओगे, क्योंकि कल से आप सभी का जीवन बदलेगा, एक प्रकार से यूं कहें कि महा बली महा, शक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी ने सोने के कलम से, सोने के पत्र में आपके भाग्य लिख दिया है, जी हाँ, अब आपका एक-एक सपना सच हो जाएगा, सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जैसे ही कल सुबह होगा, सूर्य उदय होने से पहले आपका भाग्य उदय होगा, जी हाँ, आप बिलकुल सही सुन रहे हैं, कल जैसे ही आप सुबह सो के उठोगे, आ और आपके जीवन में परिवर्तन भी होंगे क्योंकि परमात्मा एक मौका फिर से आपको देने वाले हैं। अगले 24 घंटे के भीतर आपका तिजोरी पैसों से फूल हो जाएगा। जी हाँ, खूब सारा पैसा, खूब सारा धन दौलत आपको मिलने वाला है। किसी ऐसी जगहों से अचानक इतना बड़ा धन लाब होगा, जिसकी उम्मीद आपने कभी भी नहीं की होगी। बिना मांगी आपको वह सब कुछ मिलने वाला है, जिसकी आपने उम्मीद भी नहीं की होगी। महनत से ज्यादा परिणाम मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। ऐसे समय में मैं आपको बस यही कहना चाहूंगा, कि इस शांदार और सुनहरे मौके को अपने हाथ से जाने मत देना। अगर एक बार यह मौका आपके हाथ से चला गया, तो ऐसा मौका फिर दोबारा आपको कभी नहीं मिलेगा। जी हाँ, क्योंकि किस्मत सिर्फ मौका देती है और मौका उन्हें को देती है, जिनके कर्म अच्छे होते हैं, क्योंकि कर्मों के आधार पर ही किस्मत बनती है। जी हाँ, आने वाले अगले 24 घंटे के भीतर सफलता और कामयाभी आपकी चौखट चूमने वाली है दोस्तों। बहुत सालों बाद महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी आपके उपर महरबान हुए हैं। इसलिए कई सालों बाद आपके भाग्य का ताला खुलने जा रहा है और जब आपके भाग्य का ताला खुलेगा तो आपके जीवन में चार चांद लग जाएगा। पूर्ण वीडियो ग्रह नक्षत्र एवं आपके चंद्र राशिपर आधारित है इसलिए वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना और ना ही वीडियो को मिस करना क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो की वीडियो को भगा भगा कर देखते हैं या फिर वीडियो को आधे अधूरे में ही छोड़ कर चले जाते हैं इसलिए उन्हें लाब नहीं मिल पाता है, और कही न कहीं वही गलतियां आप भी अपने जीवन काल में तो नहीं कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं, तो मत करना, वरना आपको भी लाब नहीं मिल पाएगा. दोस्तों, मैं इतना मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, मैं इतना मेहनत करता हूँ सिर्फ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों के जीवन में कभी कोई परेशानी ना आए और आपका जीवन हमेशा खुशहाल रहे, हमेशा आप अपने जीवन में दि पोड़ा सा फर्ज बनता है वीडियो को अंत तक देखने का लेकिन उसी बीच वीडियो को एक लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में संकट मोचन जय महाबली जय वीर बजरंग बली जरूर लिखें। कर रही है। आज के इस वीडियो के द्वारा इन सभी के बारे में हम विस्तार से समझेंगे। बस आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप हमारे साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहे। क्योंकि आज की यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभधायक है द में आपकी किस्मत शेर की तरह दहाड मारेगी क्योंकि अंत्रिक्ष के सभी देवी देवता आपके उपर महरबान है। अब आपकी काम्याबी को कोई रोक नहीं सकता। अब आपकी बराबरी करने के लिए लोगों को एक जन्म नहीं कई जन्म लग जाएंगे। फिर भी कि अगले साथ जन्म में भी नहीं कर पाएगा। जो आप एक जटके में कर सकते हो दोस्तों महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी के आशीरवाद से अब आपके सारे बिगड़े कार्य बनने वाले हैं। और कम मेहनत में भी आपको बड़ी सफलता प्राप् आप अपनी जिन्दगी में बहुत बड़ी तरक्की कर दिखाने वाले हैं। जी हाँ, क्योंकि इस समय अवधी में कई बड़े लाब के योग बन रहे हैं, धन लाब के योग बने हुए हैं। देखिए दोस्तों, हमारे गुरुदेव जी कहते हैं कि मनजिल उन्हें नहीं म जिनके ख्वाब बड़े होते हैं बलकि मनजिल उन्हें मिलती है, जो जिद पर अड़े रहते हैं, मान लिया तो हार है, ठान लिया तो जीत है। दोस्तों, हमारे गुरुदेव जी के इन बातों से यदि आप सहमत हैं तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कहें। जी गुरुजी, आप एकदम सही बोले। चलिए, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। अगले 24 घंटे के इस समय अवधि में आपको कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आपके लिए क्या सावधानिया हैं और क्या उपाय करनी है। इसलिए वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा और उपाय लेकर ही जाएगा। आप कोई साधारन मानव नहीं हैं। जरूर आपके अंदर कुछ ना कुछ खास बात है। आप भगवान के बहुत ही प्रिया हैं। आप भगवान की बहुत ही करीब हैं। तभी तो स सभी 33 करोड देवी देवता महरबान हैं। आपके उपर सभी 33 कोटी देवी देवताओं का आशीरवाद हैं। अब आपको किसी से भी डरने की कोई जरूरत नहीं है। जी हां। और ऐसा पहली बार आपके जीवन में हो रहा है। उपर वाले सभी 33 कोटी देवी देवताओं जो बड़ी महत्वपूर्ण खुश्खबरी आपको मिलने वाली है, सुनकर आप खुशी से गदगद हो जाओगे, आप लोग खुशी से नाचने लग जागी, जी हाँ, क्योंकि अब आपको बहुत सभी प्रकार के सुख मिलने वाले हैं, गाड़ी वाहन का भी सुख मिलेगा घर बंगला नौकर चाकर, प्यार परिवार संतान, नौकरी बिजनेस, व्यापार व अन्य सभी प्रकार के सुख अब आपको प्राप्त होने वाला है, जी हाँ, क्योंकि जगत के पालनहार भगवान श्री हरी विश्नुजी के आशीरवाद से अब आपका बंद किस्मत का त कि किस प्रकार से जगत के पालनहार भगवान श्री हरी विश्नुजी और साथी साथ सभी 33 कोटी देवी देवताओं का आशीरवाद मिलने वाला है, कौन-कौन से बड़े चमतकार होने वाले हैं, कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, आपको अपने व्याप नौकरी में, करियर में, कारोबार में, बिजनेस व्यापार में, आपके पारिवारिक माहौल में, आपके दैनिक दिन चर्या में, इन सभी के ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे। आप थोड़ा सा समय देकर वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले जितने भी भगवान श्री हरी विश्नुजी के सच्चे भक्त हैं, वह सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए, और नीचे कमेंट बॉक्स में तीन बा जैश्री हरी विश्नुजी का नारा लगा दीजिएगा दोस्तों, यकीन मानिये। जैसे अनेकों योग बन रहे हैं, और साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दे, कि अगले 24 घंटे के भीतर आपकी कुंडली में नौकरी के भी योग बन रहे हैं। उठाना है, वही हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। जी हां, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको सभी 100% सटीक जानकारियां देंगे, वीडियो को एकदम अंत तक देखिएगा। देखिए दोस्तों, उपाय वीडियो के अंत में है, इसलिए उपाय तक हमारे साथ बने रहिएगा और उपाय लेकर ही जाएगा। दोस्तों भगवान श्री हरी विष्णु जी और न्याय के देवता भगवान शनी देव जी के आशीरवाद से अब मालिक बनने का समय आ गया है। इस आप नौकरी में कार्यरत हैं, तो वहां पर भी खुश कबरी मिल सकती है। यदि आप नौकरी पैसा के जाथक है, तो आपको नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। नई नौकरी की तलाश में है, तो वह इच्छा भी अब आपकी पूरी होने वाली है। देखिए दोस्तों, यदि आपका बिजनस व्यापार ठीक ठाक नहीं चल रहा है, आपको लगता है कि आपका बिजनस व्यापार को किसी की नजर लग गई है, किसी ने जादू टोना कर दी है, किसी ने आपकी किसमत को बंद दिया है, आपके बिजनस व्यापार को रोक दिया ह तो आपको यह उपाय कर लेना है ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है जो उपाय हम आपको बता रहे हैं इस उपाय को एकदम ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यह उपाय आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा जी हाँ इसके लिए आपको अमावस्या या फिर शनिवार की सुबह एक नीम्बू लेना है जी हाँ और उसके चार टुकडे कर देना है इसके बाद थोड़ी सी पीली सरसों 21 काली मिर्च और साथ लॉंग लेकर बिजनेस वाले स्थान पर कहीं भी रख दे मैन डोर यानि की मुख्य द्वार पर रखने से ज्यादा लाबकारी सिद्ध होता है दोस्तों इस उपाय को करने के बाद आपके जीवन में तेजी से ग्रंथ होने लगेगा जी हाँ और जो भी आपका बिजनेस व्यापार रुका पड़ा हुआ है वह भी ठीक ठाक चलने लगेगा चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और उन सभी खुशखबरी के बारे में चर्चा करते हैं जो खुशखबरी अगले 24 घंटे के भीतर आपको प्राप्त होने वाला है देखिए दोस्तों आपकी किस्मत के सितारे कहते हैं कि अगले 24 घंटे के अंदर आपको कोई शुभ समाचार की प्राप्ती हो सकती है जी हाँ अगले 24 घंटे के अंदर जो शुभ समाचार आपको प्राप्त वाला है वह शुभ समाचार धन प्राप्ती से लेकर हो सकता है संतान प्राप्ति से संबंधित हो सकता है नौकरी प्राप्ति से संबंधित हो सकता है कोई ऐसा शुभ समाचार आपको मिलेगा जो की आपके पूरे तनबदन में आग लगा देंगे जी हाँ दोस्तों आने वाले अगले 24 गंटे के अंदर आपकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा जी हाँ, मान लो एक प्रकार से आप हवा में उड़ रहे हो हवा में उच्छल रहे हो ऐसा अनुभव होगा आपके पूरे घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा लेकिन इस बात का भनक आपके पडोसी को नहीं लगना चाहिए आपके रिष्टेदार को नहीं लगना चाहिए और आपके ऐसे दोस्त हैं जो आपकी खुशियों से जलते हैं आपकी कामयाबी आपकी तरक्की से जलते हैं ऐसे दोस्तों से रिष्टेदारों से और पडोसियों से एकदम सावधान रहना और दूर ही रहना क्योंकि आपकी काम्याबी और खुश खबरी को देखकर वह लोग सहन नहीं कर पाएंगे और वही आपका सबसे बड़ा दुश्मन बन जाएगा जो आपका सबसे बड़ा दोस्त है और जिस आप अपना सबसे बड़ा शुभचिन तक समझते हैं अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में और आपके घर में खुशियां बरकरार बनी रहे तो आप अपनी खुशी का धि धोरा किसी के भी सामने मत पिटना देखिए विद्यार्थियों के लिए समय उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है लेकिन जो विद्यार्थी घर से दूर जाकर पढ़ाई करने के लिए सोच विचार कर रहे हैं तो समय अभी काफी अच्छा है विदेश जाने के योग ब दन रहे हैं विद्यार्थियों को अभी पढ़ाई लिखाई पर ज्यादा ध्यान फोकस करने की आवश्यक्ता है जी हाँ आप जितनी ज्यादा मेहनत करोगे उतनी बड़ी सफलता मिलेगी इसलिए मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे मेरे प्यारे मित्रों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलाह और सहयोग आपके लिए एकदम वर्दान साबित होने वाला है। इस समय में आप कोई भी नया काम करने जा रहे हैं तो आप अपने घर के बड़े बुजर्गों का अपने घर के वरिष्ट व्यक्तियों का सलाह जरूर लें या आपके लिए बहुत ही लाबकारी रहेगा। देखिए दोस्तों, रूपय पैसे के मामले में स्थितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं। जह की परेशानी आपके जीवन में खड़ी हो सकती है। इसलिए सोच समझ कर ही कार्य करें। ज्यादा आवाज ही करना या घर से बाहर समय बिताना आपके लिए अभी परेशानी वाला रहेगा। जी हाँ, इसलिए सावधानी बहुत जरूरी है। कहते हैं न सावधानी हट ही तो दुरघटना घटी। यही चीज आपके जीवन में लागू हो सकता है। आप दृढ निश्चय वाले इनसान हैं और आप एक बार कोई काम शुरू कर दें तो पूरी मेहनत से उसे पूरा करते हैं। आप औरों के कहने पर नहीं जाते। आप वह भी करने की क्षमता र आज आपको खुशी से रोना पड़ेगा। जी हां दोस्तों क्योंकि एक साथ पांच बड़ी खुश्खबरी आपको प्राप्त होने वाली है। जी हां दोस्तों आज आपको भाग्य का साथ मिलेगा। आज आपको किस्मत का साथ मिलेगा। जी हां दोस्तों जानकारी के ल और इसका सकारात्मक परिणाम आपके जीवन में दिखाई देने वाला है जी हाँ दोस्तों, आज दोपहर के बाद आपके घर कोई नए महमान का आवागमन हो सकता है जी हाँ दोस्तों, देखिए, दोस्तों, देवों के देव भगवान महादेव जी ने दिया एक साथ दो-दो बड़े सब संकेत आपका पूरा इतिहास बदलेगा जी हाँ, क्योंकि दोस्तों, पांच, बड़ी-बड़ी खुश्खबरी आपका इंतजार कर रहे हैं जो कि आज आज आपके जीवन में दस्तक देने वाली है दोस्तों बेरोजगार लोगों के लिए आज का दिन अति उत्तम रहने वाला है सबसे पहले उनकी बेरोजगारी की समस्या दूर होगी आज उन लोगों को किसी मल्टी-नेशनल कमपनी से बुलावा आ सकता है या फिर जिन लोगों ने नौकरी के लिए कहीं पर आवेदन किया हुआ था तो वहां से शुभ परिणाम आने की पूरी-पूरी संभावना है जी हाँ दोस्तों इसीलिए हमने कहा था कि इस राश्य के जातकों का भाग्य उदय होने वाला है क्योंकि दोस्तों आज हर तरफ से लाब ही लाब देखने को मिल रही है जो चीजें आपके पक्ष में नहीं थी देवों के देव भगवान महादेव जी के आशीरवाद से वह चीज भी आज आपको मिलने वाला है लेकिन मन को शांत रखना जी हाँ कुछ बातों को उजागर करने से बचना होगा वह अपने तक ही सीमित रखें तो यह आपके लिए बहतर होंगे जी हाँ दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें आज ग्रहों की जो स्थिती है वह आपके लिए बहुत ही अच्छी है दोस्तों धन के देवता भगवान कुबेर महाराजजी के आशीरवात से धन दौलत से आपका पूरा घर भर देंगे जी हाँ दोस्तों صिर्फ नसीब वालों को ही ऐसा मौका मिलता है दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें धन के देवता भगवान कुबेर महराज जी आपके भाग्य को बदलने वाले हैं जी हाँ दोस्तों दोस्तों जनकारी के लिए हम आप सभी को बता दें अब आपका किस्मत ही बदल जाएगा क्योंकि दोस्तों धन के देवता भगवान कुबेर महाराज जी आपकी कुंडली में विराजमान होने वाले हैं आज अब आपके जीवन में जो होगा इसके बारे में आपने कभी सोचा तक नहीं होगा जी हाँ दोस्तों क्योंकि दोस्तों अचानक से होगा आपकी जिंदगी में बड़ा बदलाव दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें आज घर का पूरा परिवार खुशी से जूमने वाला है जी हाँ दोस्तों क्योंकि केवल खुश नसीब वालों को ही भगवान आप जान लेंगे और इन बातों को अगर आप अपने दिमाग में उतार लेंगे तो आपको दूसरों के सामने हाथ पहलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और नहीं दूसरों के सामने भीख मांगने की जरूरत पड़ेगी दोस्तों, मुझे पता है कि आप अपने जीवन काल में बहुत ही ज्यादा परेशान हो चुके हैं, बहुत ही ज्यादा हताश हो चुके हैं, लेकिन अब आपकी सभी परेशानिया धीरे धीरे भाग जी के देवता, भगवान शणि देव जी दूर करने वाले हैं, जी हाँ दोस समय देकर वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा लेकिन उससे पहले भागी के देवता भगवान शनी देव जी के जितने भी भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वह सर्व प्रथम वीडियो को लाइक करें और नीचे अपने प्यारे हाथों से जै हो शनी देव मह जरूर लिखें तो आईए बात करते हैं दोस्तों भाग्य के देवता भगवान शनी देव जी के वाला शीरवात से आपका पूरा घर धन दौलत और पैसों से भरने वाला है देखिए दोस्तों अगर आपका पुराना पैसा अगर आपने किसी को उधार दिया हुआ था या भीर किसी स्टौक मार्केट में शेयर बाजार में लगाया था आप वहां लाख पर्यास करके ठक चुके थे और वह पैसा आपको नहीं मिल रहा था तो अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि वह कैसा अब आपका मिलने वाला है जी हाँ क्योंकि नयाय के देवता भगवान शनी देव जी ने इस बात को लेकर शुब संकेत दे दिया है और एक बात आप सभी को पता ही है कि न्याय के देवता भगवान शनी देव जी अगले साथ जन्मों तक याद रखते हैं और उसका हिसाब किताब करते हैं आपने सुना था कि भगवान के घर देर देर होता है परंतु अंधेर नहीं होता है यह बात अब आपको अच्छी तरह से समझाने वाला है कि सच में भगवान के घर देर होता है अंधेर नहीं होता है जी हाँ दोस्तों आपके दिमाग में आज कोई अद्भुत विचार आएगा और आपको इसे हाथो हाथ केवल इसी लिए रद्ध नहीं कर देना चाहिए क्योंकि आपको इसका हो पाना मुश्किल लग रहा है आज बद्धा सोचने और उंचाईयों को छूने का दिन है ऐसा करने के लिए आपको बाधाओं की सूची बनाकर अच्छी योजना बनानी अही और आप पाएंगे कि परेशानियों से खुद बखुद समाधान नजर आने लगेंगे आपने अपना वजन कम करने संबंधी एक बहुत बढ़्धा लक्ष निर्धारित किया है आज आपको इसके लिए अतिरिक्त प्रयास करने होंगे शायद कोई आपको चॉकलेट देगा या आपके पसंदीदा जंग फूड के लिए आमंतरित करेगा लेकिन आप आसानी से इस लालच से बाहर निकल पाएंगे और अगर आप एक बार ऐसा करने में काम्याब हो गए तो बहुत जल्द अपने लक्षियों को प्राप्त कर लेंगे आज का दिन एकल व्यक्तियों के लिए विशेश रूप से अनुकूल है जो की एक विशेश व्यक्ति से मिल सकते हैं जो की आपके भविश्य के जीवन में प्रमुक्ता रखेगा अगर आप एक रिष्टे में पहले से ही हैं तो आज इस बात का संकेत मिल सकता है कि ये लंबा और सच्चा प्यार है या एक म्रिग त्रिश्णा भर है आज आप एक गंभीर रिष्टे की दिशा में एक कदम उठा सकते हैं आज अपने कार्य से संबंधित कारणों से अपने निवास स्थान में परिवर्तन की संभावना है आपको पदोंनत किया जा सकता है और एक अलग क्षेत्र के लिए स्थानांतरित किया जा सकता है या आप कोई दूसरी नौकरी को ग्रहन कर सकते हैं आप एक पेशेवर सलहकार या अपने किसी करीबी से आज कैरियर से संबंधित सलाह ले सकते हैं अगर आप इस सलाह पर परियाप्त ध्यान देंगे तो आप काफी लाभानवित हो सकते हैं। आप अपने गुस्से के कारण तुरंत प्रतिक्रिया देने के मूड में हैं। लेकिन आपके लिए सुझाव यह है कि अपने दिमाग को शांत रखकर गंभीरता से सोचें। आपके अपनी खुद की देखभाल करने में सक्षम हैं और अपना सब काम खुद ही करते हैं। लेकिन ऐसे करने में आपने सभी अपनों से एक दूरी सी बनाई हुई है और इस से आपके दिमाग और आत्मा के स्वस्थ विकास में बाधा पहुँच रही है। इसलिए अपने आसप अगर आपको लगता है कि कोई चीज या बात आपके बहुत काम नहीं आने वाली तो भी ओवर्रियक्ट न करें। अगर आपको अपने इस संबंध को आगे बढ़ाना है तो आपको इन छोटी-छोटी धरारों को भरना होगा। इसके लिए अपनी भावनाओं से हटकर स्थिति के बारे में व्यवहारिक होकर सोचना होगा। इस बारे में आपको अपने ही बारे में परेशान करने वाली कोई सच्चाई भी पता लगेगी। जब आप एक नई पर्योजना में तल्लीन हो जाओगे तो शायद ही अन्य बातों के लिए आपको समय मिलेगा। आपको सावधान रहने की जरूरत है कि रास्ते में आ रही किसी भी महत्वपूर्ण जानकारी आपसे छूट न जाए। यह एक उच्च स्थान प्राप्त करने में सहायता करने के लिए महत्वपूर्ण संदेश भी हो सकता है। वित्ती स्थिति स्थिर रहेगी जिसके लिए आप लंबे समय से प्रयासरत थे। आज का दिन नई शुरुआत के लिए बिलकुल सही है। आप अपने आपको पीछे धकेलने वाली चीजों से आज मुक्त महसूस करेंगे। किसी नए अवसर में जिंदगी बदलने की क्षमता है। लेकिन आपको उसे समय रहते पकट देचना होगा। समय रहते लिया गया। निर्णयात्मक फैसला आपके लिए काफी महत्वपूरण एवं लाबकारी बदलाव ला सकता है। आपकी मानसिक सेहत को अच्छा नहीं कहा जा सकता। करियर के मामले में आपने अपनी क्षमता से अधिक जिम्मेदारियां ले ली हैं। और इसके नतीजे के रूप में आपका मानसिक तनाव बियारेच रहा है। आपको तुरंत इसका समाधान खोजना होगा। अपना वर्कलोड कम करें और रिलैक्स की कुछ तकनीक अपनाई। डेटॉक्स करने वाली डाइट से भी आपको मदद मिलेगी। आप अपने पार्टनर की किसी काम, भाव, भंगिमा से आश्चर्य चकित रह जाएंगे। अगर आप अंतरंग डिनर आधी पर जाते रहे हैं, तो आज भी ऐसे ही एक मजेदार लेकिन पारिवारिक डिनर पर जा सकते हैं, जिसमें सारे परिवार को एक साथ होने का मौका मिल सकता है। अगर आप सिंगल हैं तो इस काम भाव भंगिमा से आपको उनके बारे में नई बातें जाने और इसके आधार पर भविश्य का फैसला लेने में मदद मिलेगी। असानी से निकालने का प्रयास करें। आपको एक ऐसे व्यक्ति की बात सुननी पड़िडी डिएच सकती है जो कि आपको मिलनसार नहीं लगता लेकिन व्यावसाई कारणों के लिए यह आपको करना होगा। अपने घर से जोड़ी किसी अच्छी खबर के लिए तैयार रहें। निवास स्थान में बदलाव संभव है या नया घर खरीदने की योजना को अंतिम रूप दे सकते हैं। अपनी सकारात्मक उर्जा का लाब उठाएं। अगर आप कुछ समय से अपने घर या इसके किसी हिस्से को को नया रूप देने के बारे में सोच रहे हैं, तो यह समय इसके लिए बहुत अच्छा है। आज अपनी सेहत का विशेश निरिक्षन करें। आप पिछले कुछ समय से कई जरूरी मिनरल और परियाप्त तरल पदार्थ नहीं ले रहे हैं। इसने वास्तव में आपकी सेहत को नुकसान ही पहुँचाया है। चाहे आपको इसका पता भी न चला हो। आज आप संपूर्ण स्वास्थ्य जाँच के लिए जा सकते हैं। इसके परिणामों को चेतावनी के तौर पर लें और खुद में सुधार लाएं। आप शायद अभी भी खुद को स्वस्थ महसूस कर रहे हों। लेकिन यह सच नहीं है। आज का दिन कुछ पारिवारिक कार्यकलापों के लिए बिलकुल उपयुक्त है। अपने बच्चों को बाल गेम के लिए या फिर म्यूजियम या पार्क में ले जाई। आप अपने माता पिता या बहन भाईयों के साथ भी समय बिता सकते हैं। शाम का समय रोमांस के लिए बहुत अच्छा है लेकिन आपको इसके लिए कोई बड़ी पार्टी रखने की बजाए अंतरंग सी मुलाकात रखनी चाहिए। दोस्तों अब समय आ चुका है। उपाय की अगर खास उपाय की बात करें तो उपाय है अपनी तिजोरी में नौ लक्ष्मी कारक कोडियां और एक तांबे का सिक्का रखने से आपकी तिजोरी में धन हमेशा भरा रहेगा। क्योंकि इससे माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होते हैं और जहां माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती है वहाँ पर धन की वर्षा होती है दोस्तों आपको बता दें कि नियमित रूप से केले के पेड में जल अर्पित करने और घी का दीपक जलाने से दरिद्रता दूर होती है घर में सुक्षान्ति का वास होता है धन की देवी माता लक्ष्मी जी को प्रसंद करने की एक और भी चमतकारे कुपाय है भोजन करने से पहले कुट्ते या गाय के लिए एक रोटी निकाल दें क्योंकि इससे भी माता लक्ष्मी जी खुश होते हैं तो दोस्तों आप इस उपाय को जरूर करिएगा आपको लाभ की प्राप्ति होगी दोस्तों अभी के लिए इतना ही अगले वीडियो में तब तक आप सभी लोग खुश रहें स्वस्त रहें मस्त रहें धन्यवाद दिन आपका श्रूर